हेलो फ्रेंड्स, साइकलाजी की बात्षाला में आज बहुत ही बेसिक टॉपिक पढ़ने वाल है और इससे अधिक बेसिक क्या हो सकता है कि टॉपिक ये पढ़ा जाए कि मनोविज्ञान क्या है लेकिन दूसरी तरफ और भी है एक दूसरा पहलू ये है कि मनोविज्ञान क्या है ये एक बेसिक टॉपिक है लेकिन यदि आप ये न जाने कि मनोविज्ञान क्या है तो उसके आगे की जो लाइन है वो तो बिल्कुल सपाथ है मतलब कि आप जान ही नहीं सकते मनोविज्यान के आगे के टॉपिक्स को कुछ लोग कहेंगे साब ये repeat कर रहे हैं topic बिलकुल कर रहे हैं और बिलकुल repeat इसलिए कर रहे हैं कि भाई साब दो साल हो गए हैं दो साल पहले इस topic पर वीडियो बना था और आज बिलकुल दो साल बाद इस topic पर वीडियो बन रहा है और ये बनाना इसलिए जरूरी है क्योंकि revision तो होना जरूरी है अगर revision नहीं होगा तो आपने सुना जरूर होगा कि आगे part और पीछे support कि पीछे के topic को हम भूलते जाएंगे आगे नए नए topics पढ़ते जाएंगे तो आज का topic क्या होगा आज का topic होगा what is psychology मनोविज्यान क्या है जब हम मनोविज्यान की बात करते हैं तो सबसे पहली बात आती है कि मनोविज्यान शब्द कहां से आया तो अगर हम इसके इतिहास पर अगर थोड़ा सा देखी या मैं कहूं कि यह कहानी सब कब से शुरू हुई तो फिर मनोविज्यान की कहानी शुरू ही 1590 से 1590 से 1590 में एक जर्मन फिलासफर थे जिनका नाम था रुडोल्फ रुडोल्फ गोकल आप कुछ लोग इसो कहते है रुडोल्फ गोकल आप जो भी मान के चलें कि यह रुडोल्फ गोकल थे जिनोंने साइकलोजी वर्ड जो है उसको सबसे पहले इंट्रोड्यूस किया था अब आपने एक बात ध्यान दी होगी कि मैंने क्या का कि 1590 में यह रुडोल्फ गोकल जो थे वो जर्मन फिलासफर थे इससे एक बात समझ में आ रही है कि इसके पहले मतलब की 1590 के पहले साइकलोजी की अपनी कोई ब्रांच नहीं थी मतलब की साइकलोजी कहीं से निकल किया आया है तो साइकलोजी का रूट क्या है साइकलोजी कहां से आया है तो साइकलोजी आया है फिलासफी से फिलोसफी से साइकलोजी निकला अब जब ये 1590 में रुडोल्फ गोकल ने पहली बार साइकलोजी वर्ड इंट्रोड्यूस किया था लेकिन कोई आपसे भी ये कहे कि भाई साइकलोजी आया कहा से तो इसका रूट है फिलोसफी दर्शन या आप कहें कि दर्शन चास्त और ये बात है 16th century क्योंकि आप देखेंगे 1590 16th century की बात है और 16th century में जब ये वर्ड आया तो लोगों ने कहा कि साइकलोजी वर्ड का मतलब क्या होता है तो ये देखा गया कि ये जो psychology word है ये Greek word है और दो Greek शब्दों से मिलके बना है एक को कहते हैं हम psyche एक को हम कहते हैं psyche या psyche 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 और दूसरा है जिसको हम कहते हैं logos ये दो शब्दों से मिलकर बना है psychology psyche का मतलब होता है soul आत्मा और logos का मतलब होता है study करना या दूसरा एक शब्द आता है इसके लिए logos का मतलब होता है science तो इससे एक बात निकलकर आई कि उस समय जब psychology word आया तो आप ये देखें कि psyche मतलब soul logos मतलब study और science तो psychology का मतलब क्या हो गया psychology is the study of soul या psychology is the science of soul कि आत्मा का विज्ञान है मनो विज्ञान और आत्मा का अध्यान है मनो विज्ञान और जब ये 16th century में ये बात चल रही थी तो उसमें तीन philosopher थे जिनका नाम बहुत ज़्यादा famous है और इस बात से जुड़ा हुआ है जिन्होंने मनो विज्ञान को कुछ समझाने की कोशिश की आत्मा के परिप्रिक्ष में आत्मा के विज्ञान के रूक में तो तीन लोग कौन थे एक का नाम था Plato, एक का नाम था Arastu, और एक का नाम था Descartes, ये तीन लोग थे जिन्होंने कहा कि साब अगर आप psychology को जानना चाहते हैं, तो psychology क्या है, psychology is the study of soul या psychology is the science of soul आत्मा का विज्ञान है मनो विज्ञान, या आत्मा का अध्यान है मनो विज्ञान ये बात है 16th century की लेकिन जो philosopher थे, जो मैंने अभी नाम लिए, उन सब के सामने या गोकल साब के सामने भी कुछ प्रश्ण थे वो कहते थे कि साब आत्मा का अध्यान मनो विज्ञान है लेकिन लोगों ने का कि साब हम आपके सामने तीन question करते हैं तीन question क्या करते हैं आप साब ये बता सकते हैं कि can we see the mind can we see the soul कि क्या आप आत्मा को देख सकते हैं तो philosopher साब ने कहा होगा कि साब आत्मा तो दिखती नहीं है अब आत्मा दिखती नहीं एक बात ध्यान रखेगा आत्मा हमारे अंदर है लेकिन आत्मा दिखती नहीं है दूसरा उन philosopher से question किया गया कि क्या आप अपनी body में आत्मा का इस्थान बता सकते हैं तो उनने का कि नहीं साब ऐसे तो आत्मा तो पूरे शरीर में है और इस्थान ये जरूरी नहीं है कि इस्थान आत्मा का measurement कर सकते हैं तो उन्होंने का कि साब जब आत्मा दिखाई नहीं देती जब आत्मा की existence आप body में बता नहीं पा रहे हैं तो आप measurement कैसे करेंगे और किसी भी चीज को जानने के लिए उसको दिखना या उसका कही न कहीं existence होना कि वो exist करती है भी कि नहीं करती है और अगर किसी भी तरीके से हम उसको मापन कर सकें हम उसको assess कर सकें तो फिर लोगों ने कहा कि नहीं साब आत्मा को देख नहीं सकतें तो फिर ये कहना कि psychology आत्मा का अध्यान है या psychology आत्मा का विज्ञान है ये थोड़ा सा कठिन काम है इसको समझेना थोड़ा कठिन है तो फिर नए लोग आए और नए लोगों ने कहा कि नहीं साब ये अभी थोड़ा सा थंडे बस्ते में इसको डालते हैं तो फिर दूसरी बात क्या हुई दूसरी बात यहां से शुरूई थी 16th century से अब ये बात आते आते 17th century आ गई मतलब की सत्रवी शताबदी आ गई और सत्रवी शताबदी में कहा कि आत्मा को अभी थोड़ी समय के लिए छोड़ देते हैं अभी क्या करते हैं साइकलोजी क्या है study of mind मन का विज्ञान है या मन का अध्यान है मनो विज्ञान यहां पर कोई psychologist के या philosopher के नाम नहीं है यहां पर केवल बात क्या है मन का विज्ञान है हो सकता है वो उस समय के जितने भी लोग थे उन्होंने मन के उपर जाकर अपनी गारी ठीका दी लेकिन फिर वही बात क्या मन को देख सकते हैं नहीं देख सकते हैं क्या मन की existence इस पूरी body में बता सकते हैं नहीं बता सकते हैं क्या मन का measurement कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं तो फिर question आया किसा आप मन को कुछ देख तो पानी रहे हैं मन की existence आप बता नहीं पा रहे हैं, तो फिर मन का अध्यान करेंगे कैसे, तो भी लोगों के सामने एक question ख़़ा हुआ, तो लेकिन ये बात मन के अध्यान पर जो कुछ बात जाकी जो अटकी, लेकिन लोगों ने का कि सब मन का अध्यान हो तो सकता है, तभी तो कहते हैं, सब मन को आप correlate कर सकते हैं, तो मन के अध्यान पर बहुत समय तक चिंतन चलता रहा, अब इसी चिंतन को चलते चलते पूरी के पूरी 18th century निकल गई, मतलब कि तब तक ये psychology के बारे मैं कहा गया, कि psychology is the study of mind, कि मन का विज्ञान या मन का अध्यान मनो विज्ञान है, लेकिन फिर अभी बात अभी तक जमी नहीं भाई साब, बहुत सारे लोग और भी आ रहे थे कि साब, नहीं कुछ और भी नया होना चाहिए, नया कुछ और भी विकास होना चाहिए, तो फिर आ गई 19th century, अब 19th century आई, मैं इसको मिटा रहा हूं, अब 19th century आई, तो 19th century में एक दो लोग जो बहुत फेमस नाम है, यहाँ पर मैं बात कर रहा हूं, 19th century की, दो लोग है, एक का नाम है, विलियम जेम्स, और एक का नाम है, विलहम, इसको भी हम विलियम बोलते हैं, लेकिन इसका नाम विलहम है, विलहम वंट, विलहम वंट, यह दो साइकोलोजिस्ट आए, उन्हों ने कहा कि सब मन का विज्ञान भी नहीं है, मनो विज्ञान, अब 19th century में इन्होंने कहा कि मनो विज्ञान चेतना का विज्ञान, अब देखिए कहां से बात शुरू ही थी, आत्मा से बात शुरू ही, मन पे अटकी, मन से बात शुरू ही, तब चेतना पे जाके अटक गई, 19 सेंटूरी में कहा कि मनोविज्ञान क्या है मनोविज्ञान study of consciousness है study of consciousness चेतना का विज्ञान या चेतना का अध्यन मनोविज्ञान अब फिर लोग criticize तो करेंगे क्योंकि लोगों को भी अपने अपने नए नए विकास की जरूत है subject तो तभी विक्सित होगा ना कि जब कुछ नया नया कोई नई नई विचार था रहा आएंगी तब एक बाद में मतलब इनके बाद जब इन्होंने चेतना का अध्यन की बात की या चेतना के विज्ञान की बात की तो एक year आया जिसको हम कहते है 1923 और 1923 में एक साइकलाजिस्ट आये जिनका नाम था विलियम मैकडूगल विलियम मैकडूगल अब विलियम मैकडूगल ने कहा कि इसाथ चेतना आपने बात कर तो ली लेकिन चेतना तो बहुत छोटी होती है बहुत छोटी किस लिए होती है कि कि चेतना का सम्मंद केवल और केवल वर्तमान क्षण से होता है जो बिल्कुल immediate एक जो moment है वालब कि इस समय क्या हो रहा है आज से पहले क्या हुआ था पांच मिनिट पहले क्या हुआ था बाद में क्या होगा नहीं current moment तो current moment तो बहुत छोटा है तो अगर यही चेतना है तो भाई सब और बहुत सारी चीज़े बाकी है वो फिर मनो विज्ञान कहां आ जाएगा तो इन्होंने का कि नहीं चेतना का विज्ञान तो नहीं हो सकता मन का विज्ञान तो पहले ही cancel कर दिया था आत्मा का विज्ञान तो पहले ही cancel कर दिया था कि सब चेतना का विज्ञान भी नहीं हो सकता तो फिर क्या हो सकता है बाद में आया कि नहीं इनके साथ एक और मिले जिनको हम कहते है जे बी वाटसन जे भी वाट्सन मिले और इन्हों ने कहा दोनों ने मिलकर कि साइकलाजी क्या है study of behavior व्यवहार का विज्ञान या व्यवहार का अध्यान मनो विज्ञान अब लोगों ने कहा कि सब व्यवहार को देख सकते हैं तो लोगों ने कहा बिलकुल व्यवहार को देख सकते हैं मैं पढ़ा रहा हूँ ये मेरा व्यवहार दिखतो रहा है न क्या व्यवहार की existence आप बता सकते हैं तो करें कि हाँ बिलकुल शरी इस body में जो भी चीज़े हो रही है मैं जो भी कुछ response कर रहा हूँ जो भी purposeful दिखाई दे रहा है जो भी मैं क्रिया कर रहा हूँ वो क्या है वो व्यवहार ही तो है तो फिर क्या हुआ दो question हलो गए क्या व्यवहार दिखता है बिलकुल दिखता है क्या व्यवहार का इस्थान इस शरीर पर है बिलकुल है जो भी मैं कुछ कर रहा हूँ, वो व्यवार ही है तीसरा question आए कि क्या व्यवार का measurement हो सकता है तो फिर इन लोगों ने कहा कि साब व्यवार का measurement भी हो सकता है बहुत सारा psychological test available है जिसके आधार पर या जिसके द्वारा आप व्यवार का अधियन कर सकते हैं अगर उनके द्वारा ना भी हो तो आप observe करके व्यवार का अधियन को अच्छा ये व्यक्ति ऐसा है और इसका व्यवार बहुत अच्छा है और ये तो बहुत अच्छी बात करता है और ये तो चलने का तरीका बहुत अच्छा है और इसके बोलने का तरीका बहुत अच्छ है हम क्या करते हैं जज करते हैं अब जज किसको कर रहे हैं जज विवेक को नहीं कर रहे हैं जज विवेक के व्यवहार को कर रहे है और जब विवेक के व्यवहार की बात आ गई तो फिर कहां पर आके अटक गए कि साब psychology क्या है study of behavior व्यवहार का अध्यान या व्यवहार का विज्ञान मौनो विज्ञान लेकिन एक बहुत ही important काम बीच में हुआ था बीच में मतलब मैंने अभी आपको अगर इसके पहले मैंने लिखा था 18th century में जो नहीं 18th century में जो William Wundt आये थे ना इन्होंने एक बहुत ही बड़ा काम किया था मतलब इतिहास का पहला उन्होंने काम किया था कब किया था 1879 में लिपजिंग युनिवर्सिटी जर्मनी में इन्होंने पहली मतलब William Wundt ने पहली मनोविज्ञान की प्रयोग शाला खोली थी लिपजिंग युनिवर्सिटी में जर्मनी में और इसी लिए विल्यम वंट को मनोविज्ञान का फादर या experimental psychology का फादर दोनों ही देखिए experimental psychology की शुरुवात विल्यम वंट से हुई थी तो दोनों बाते लोग करते हैं कि मनोविज्ञान का जनक कोन है तो भी विल्यम वंट है और प्रायोगिक मनोविज्ञान का जनक कोन है तो भी विल्यम वंट है मतलब psychology और experimental psychology का फादर किसको माना जाता है विल्यम वंट को वो क्यों माना जाता है क्योंकि उन्होंने experimental psychology की 1879 में एक लैब खोली थी लिपजिंग युनिवर्सिटी जर्मनी में यहां तक बात आ गई अब study of behavior अब study of behavior में दो behavior होते हैं एक होता है covert behavior और एक होता है overt behavior मतलब कि एक व्यवार ऐसा है जो दिख रहा है जो दिख रहा है मैं क्या कर रहा हूँ वो दिख रहा है लेकिन एक व्यवार है जो अंदर है मतलब कि जो मानसिक रूप से चल रहा है वो भी तो व्यवार है तो व्यवार दोनों हो सकते हैं लेकिन आजकल अगर मनोविज्यान की बात की जाए अभी पूछा जाए कि मनोविज्यान क्या है तो मनोविज्यान में तीन बातें या तीन बिंडू ऐसे है या हम कहें कि मनोविज्यान को समझना हो तो तीन मुख्य बिंडू को समझना पड़ेगा लोगों ने कहा कि मनोविज्यान क्या है तो मनोविज्यान study है किसकी सबसे पह एक्सपीरियंस और टीसरा आता है बिहेवियर तो आपसे कोई पूछे मनोविज्यान क्या है तो मनोविज्यान मानसिक प्रक्रियाउं, अनूभवों और व्यभार का विज्यान है या मनोविज्ञान क्या है मनोविज्ञान मानसिक प्रक्रियाओं अनुभव और व्याभार का अध्यान है बड़ी सिंपल सी बात कहां से शुरू हुए थे 16 से शुरू हुए जब आत्मा के विज्ञान की बात थी जब 1590 में रुडोल्फ कोकल ने साइकलाजी शब्द को इ study of mind बाद में फिर mind चलता रहा mind चलने के बाद फिर कौन सा आ गया फिर आया आपका 19 सेंचुरी वहाँ पर लोगों ने कहा जिसमें दो नाम बड़े फेमस है विलियम जेम्स और विलियम वुंट की नहीं साब यहाँ पर क्या होगा यहाँ पर होगा मनोविज्ञान चेतना क विज्ञान है study of consciousness यह भी बात कट हो गई मैक डूगल ने कहा कि नहीं साब यह ठीक नहीं है कहा पर इन्हों ने डिनाई किया इन्हों ने अपनी एक बुक मलब विलियम मैक डूगल की एक बुक थी outline of the psychology उसके page number 16 पर page number 16 पर जो 1923 में publish हुई थी उस book में कहा गया कि नहीं मन psychology is the study of mental process, experience and behavior लेकिन सबसे important है व्यवार, व्यवार का अध्यन या व्यवार का विज्ञान मर विज्ञान तो आज का topic लंबा हो सकता था अभी और भी बहुत सारी चीज़े बाकी हैं लेकिन अभी मैं यहीं पर finish कर रहा हूं कल फिर एक नए topic के साथ मिलेगे, thank you